हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संघर्षमयी शामली भाग चार में। दोस्तों, मैंने सोचा था कि एक ही पाठ में कहानी पूरी हो जाएगी, लेकिन पचास वर्षों को बीतने में बहुत समय लगता है दोस्तों। और आप लोगों के लिए शामली ने जो कामयाबी हासिल की है उसको भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, शामली ने अपने एक आशा पद से होने वाली कमाई के साथ साथ खेती के कार्य व दूसरों के खेतों में जाकर मजदूरी करने के कार्य व पति ने कभी बकरी पालन कभी किया कभी छोड़ा, इसी तरीके से अपने तीनों बच्चों की शादियां बड़ी धूमधाम से करा दी। अब दोस्तों, राजस्थान के कुछ इलाकों में जीरे की खेती बहुत अच्छी होती है। नई तकनीक व बोरवेल आने के कारण शामली के ससुराल में भी लोगों के यहाँ खेत लहलहाने लगे। गांव के लगभग लोगों के पास ट्यूबवेल हो गए। अब शामली की भी इच्छा होने लगी कि मेरे भी खेत में बोरवेल हो, लेकिन पैसा कहाँ से आए दोस्तों। कहते हैं बेटे बेटियों को पढ़ाने लिखाने उनकी शादी करने के बाद खर्च बढ़ जाते हैं। और शामली की किस्मत तो आप जान ही चुके हैं। यह बात तो आपने भी सुनी होगी कि कुछ इंसानों के सुख भगवान जन्म के साथ ही छीन लेता है, तो उनमें से शामली भी एक है। अगर चाहता तो बेटा शामली के सपनों को पंख लगा सकता था, लेकिन दोस्तों, शामली की किस्मत बेटे बहू के मामले में भी फूटी हुई निकली, जिसका वर्णन मैं इस कहानी में नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि कहते हैं सुबह का भला अगर शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। और कम से कम मैं तो शामली को यही उम्मीद दिलवाती हूँ कि शायद एक दिन इनको भी अक्ल आएगी और तेरे जीते जी आएगी। खैर छोड़िए, हमें तो यहाँ शामली के संघर्ष को जानना है। तो दोस्तों, शामली ने सबसे पहले तो कुछ बीघा जमीन पैसा उधार लेकर खरीदी। वह कुछ बीघा जमीन पैतृक है और इसके बाद हर एक पैसा कर्ज लेकर ट्यूबवेल बनाया है। आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं पथरीली जमीन में ट्यूबवेल का खर्चा कितना आएगा, जीरे की पैदावार वाली जमीन कितनी महंगी होगी। और शामली के पास एक भी पैसा घर का नहीं था, किसी तरीके की केसीसी या सरकार से कोई सहायता नहीं थी। फिर भी शामली ने अपने सपनों को हवा दे दी है और इस वर्ष ट्यूबवेल पर जीरे की फसल ले ली है। दोस्तों, शामली का बस अब एक ही सपना है कि मैं दो साल और जिंदा रह जाऊं और जितने पैसे मैंने उधार लिए हैं वह चुका जाऊं। मैं आपको एक बात बताना तो भूल ही गई दोस्तों, शामली काफी सालों से अस्थमा की मरीज भी हैं। इस कहानी को लिखने का मेरा एक ही मकसद है, दोस्तों की मेहनत और हिम्मत के बल पर हम हर चीज हासिल कर सकते हैं। अंत में मैं आप सबको कहना चाहूंगी कि इंसान अगर अंदर से मजबूत हो, उसके इरादे मजबूत हो, तो उसे कोई भी चट्टान अपनी मंजिलें हासिल करने से नहीं रोक सकती। फिर समाज, गांव, परिवार, बेटे बहू, रिश्तेदार उसे कितना भी तोड़ने की कोशिश क्यों ना करें।